अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English literature पे वेलकम कहती हूँ। आज के वीडियो के अंदर हम बात करने जा रहे हैं बायलिंगुअलिज्म की और The BIlingual Method की, जो कि मेथड ऑफ टीचिंग इंग्लिश है, जिसको ELT method भी कहा जाता है। ये TESOL के अंदर यानी कि teaching English speakers of the other languages और TEFL के अंदर teaching English as a foreign language और ELT के अंदर भी पढ़ाया जाता है। तो इम्पॉर्टेंट टॉपिक है बायलिंगुअलिज्म का। बायलिंगुअलिज्म क्या है डिस्कस करते हैं। पहले तो टाइटल पे फोकस करें, बायलिंगुअलिज्म या फिर बायलिंगुअल मेथड। मेथड मतलब एक तरीका, एक अप्रोच, पढ़ाने का स्टाइल कि आप किस किस तरीके से पढ़ा सकते हैं। और जो इस मेथड के अंदर बाई का वर्ड यूज़ किया गया है, बाई का मतलब होता है दो, ठीक है, ट्राई तीन, टेट्रा चार, ठीक है, तो बाई का मतलब होता है दो। और लिंगुअल कहते हैं जी लैंग्वेज को, ठीक है, जुबान को। तो इट मीन्स बायलिंगुअल मतलब क्या हो गया, टू लैंग्वेजेस, यानी कि टाइटल इटसेल्फ इंडिकेट कर रहा है कि हम लोग इसके अंदर पढ़ने क्या वाले हैं, टू लैंग्वेजेस का रोल पढ़ने वाले हैं। तो ये एक ऐसा मेथड होता है जब भी कोई टीचर स्टूडेंट्स को पढ़ाने के लिए दो लैंग्वेजेस का यूज़ करे उसको बायलिंगुअल मेथड कहते हैं। अब वो दो लैंग्वेजेस कौन सी होती हैं? एक यूज़ ऑफ मदर टंग और रीजनल लैंग्वेज, जिसको हम लोग L1 कहते हैं, ठीक है, ये लिंग्विस्टिक्स के टर्म में, ELT के टर्म में। और दूसरी होती है हमारे पास the use of English language, second language, जिसको हमने सीखना है, उसको हम लोग L2 कहते हैं। तो अब टीचर क्या करते हैं, समटाइम्स स्टूडेंट्स को पढ़ाने के लिए इंग्लिश का यूज़ कर रहे होते हैं। इंग्लिश को यूज़ करते करते समटाइम्स स्टूडेंट्स के लिए और ज़्यादा इन्वायरमेंट को कन्वीनियंट बनाने के लिए और चीज़ों को अंडरस्टैंड करवाने के लिए बीच में उर्दू का भी यूज़ करने लग पड़ते हैं। अगर हम लोग ये उर्दू स्पीकिंग लोग की बात करें, ठीक है, अगर हम लोग पंजाबी स्पीकिंग की बात करें या सिंधी स्पीकिंग की बात करें तो वो अपनी रीजनल लैंग्वेज को यूज़ करते हैं। और ये एक फैक्ट भी है कि अपनी ही ज़ुबान में अगर कोई टॉपिक पढ़ा जाए तो वो ज़्यादा अच्छे से समझ आता है। तो एनी हाउ, अब होता क्या है, मैंने बता दिया आपको, किसी पास इस मेथड के अंदर फ्रीडम है, आज़ादी होती है किस चीज़ की, कि वो मदर लैंग्वेज को भी यूज़ करें और इंग्लिश लैंग्वेज दोनों को यूज़ करें, ताकि जो लर्नर्स हैं, जो सीखने वाले हैं, उनको आसानी हो, वो आसानी से वर्ड सीख सकें। और टीचर ऐसा कब करता है, टीचर जब इंग्लिश पढ़ा रहा होता है तो जहाँ उसको फील होता है कि अब लैंग्वेज स्विच करने की ज़रूरत है, वहाँ पे वो लैंग्वेज को स्विच करता है। तो in short, what is bilingual method? Bilingual method ऐसा मेथड होता है जिसके अंदर दो ज़ुबानें यूज़ की जाती हैं, जिसमें फर्स्ट जो ज़ुबान होती है, फर्स्ट जो लैंग्वेज होती है वो मदर टंग या रीजनल लैंग्वेज होती है और सेकंड लैंग्वेज इंग्लिश लैंग्वेज होती है। ये सिंपल डेफिनेशन थी, सिंपल कॉन्सेप्ट था। अब आगे देखिए इस मेथड के एम्स क्या हैं। तो हमारे पास प्रोफेसर सी जे डॉटसन है, ठीक है। प्रोफेसर सी जे डॉटसन का कहना है कि जो बायलिंगुअल मेथड है उसके एम्स हैं making pupils fluent and accurate in spoken word, कि जो स्पोकन वर्ड होते हैं ना उनके अंदर जो स्टूडेंट्स हैं उनको फ्लुएंट बनाया जाए, उनके एक्यूरेसी करवाई जाए। सेकंड है making pupils fluent and accurate in written word, कि जो रिटन वर्ड होते हैं उनके अंदर भी उनकी एक्यूरेसी और फ्लुएंसी करवाई जाए। And then preparing, preparing the pupils in such a manner that he can achieve true bilingualism, कि स्टूडेंट्स को इस तरह से प्रिपेयर किया जाए कि वो जो ट्रू बायलिंगुअलिज्म है उस मैनर को अचीव कर सके। और होता क्या है जी, एक टीचर है, उसने क्या किया, एक एक्सपेरिमेंट बता रही हूँ आपको जो एक्सपेरिमेंट बुक में बताया गया है, और ये एक्सपेरिमेंट वैसे अगर आप खुद भी कर सक, कर सकते हैं बीइंग अ टीचर। एक टीचर है, उसने जी क्लास के दो ग्रुप बना दिए, ग्रुप ए और ग्रुप बी, ठीक है। अब उस टीचर ने क्या किया, उन टीचर ने ये किया कि जो ग्रुप ए है उनको सारा का सारा डायरेक्ट मेथड में पढ़ाया। मींस डायरेक्ट मेथड मींस क्या है, सारा का सारा इंग्लिश के अंदर पढ़ाया, कोई भी बायलिंगुअल वर्ड यानी कि अपनी मदर टंग, अपनी जो नेटिव लैंग्वेज उसको कोई भी वर्ड यूज़ नहीं किया, ठीक है। अब जो ग्रुप बी था, टीचर ने वही टॉपिक उनको भी पढ़ाया, लेकिन बायलिंगुअल वे में। टीचर ने उनको जब वो टॉपिक पढ़ाया तो उस टॉपिक के अंदर जहाँ ज़रूरत पड़ी वहाँ पे उर्दू के वर्ड्स यूज़ किए, जहाँ ज़रूरत पड़ी वहाँ पे इंग्लिश के वर्ड्स यूज़ किए, सेंटेंसेस यूज़ किए। और एट द एंड रिज़ल्ट क्या था, रिज़ल्ट ये था कि जो ग्रुप बी था उसने टॉपिक को ज़्यादा अच्छे से अंडरस्टैंड किया ग्रुप ए के मुकाबले में। क्यों? क्योंकि ग्रुप ए की नंबर वन नेटिव लैंग्वेज तो इंग्लिश नहीं थी, नंबर टू ये तो इंग्लिश सीखने गए थे, नंबर थ्री सब कुछ इनको इंग्लिश में पढ़ाया गया, दैट इज़ वाई ये उनको प्रॉपरली अच्छे से अंडरस्टैंड नहीं कर पाए। ऑन द अदर हैंड जो ग्रुप बी है, सेम लाइक ग्रुप ए, इनकी भी नेटिव लैंग्वेज इंग्लिश नहीं थी। और, और उसके बाद क्या हुआ, इनको इंग्लिश तो पढ़ाई, लेकिन इंग्लिश के साथ साथ इनको जो नेटिव लैंग्वेज थी, मींस उर्दू लैंग्वेज थी, इनकी जो मदर टंग थी वो भी पढ़ाई गई, ठीक है। उसमें भी इनको एक्सप्लेन किया गया, मतलब इंग्लिश में कुछ बताया गया, कुछ उर्दू में बताया गया, कुछ इंग्लिश में कुछ उर्दू में बताया गया, जहाँ पे ज़रूरत थी वहाँ पे। जिस बेस पे जो ग्रुप बी था उन्होंने ज़्यादा अच्छे से अंडरस्टैंडिंग की थी टॉपिक की। और फिर यहाँ पे कंपैरिजन में बताया गया कि कौन सा मेथड बेस्ट है, डायरेक्ट मेथड या फिर बायलिंगुअल मेथड। तो उसके आंसर में बताया गया कि ऑब्वियसली बायलिंगुअल मेथड ज़्यादा सूटेबल अप्रोच है कंपैरेटिवली डायरेक्ट मेथड के, क्योंकि डायरेक्ट मेथड मेथड में टोटल इंग्लिश का यूज़ किया गया है, जबकि बायलिंगुअल मेथड के अंदर इंग्लिश भी यूज़ की गई और जहाँ जहाँ ज़रूरत पड़ी वहाँ पे उर्दू भी यूज़ की गई, जिससे जो स्टूडेंट्स थे उनको सीखने में आसानी हुई। तो फिर बायलिंगुअल मेथड्स के एडवांटेजेस क्या हुए कि ये टीचर्स के जो वर्क है उसको फैसिलिटेट करता है, ये टाइम सेवर होता है कि टीचर इसमें अपना टाइम सेव कर लेता है, वो दोबारा से एक इन्वायरमेंट नहीं क्रिएट करता बच्चों को पढ़ाने के लिए, यानी पहले सारा कुछ इंग्लिश में बता दिया फिर सारा कुछ उसको ट्रांसलेट करके उर्दू में बताया जाए, नहीं, ऐसा नहीं होता। टीचर इंग्लिश में ही पढ़ा रहा होता है, पढ़ाते हुए बीच में उर्दू के कुछ सेंटेंसेस यूज़ करता है, जिससे क्या होता है स्टूडेंट्स को टॉपिक की अंडरस्टैंडिंग होना शुरू हो जाती है कि कहा क्या गया है। इसका एक और फीचर है वो ये है कि इसमें एक्यूरेसी को प्रमोट किया जाता है और जो एवरेज टीचर होता है वो भी इस मेथड के थ्रू बच्चों को पढ़ा के काफ़ी सक्सीड होता है। और एक और एडवांटेज क्या है वो है mother tongue of indirect help. Means to say that कि जब हम लोग इंग्लिश लैंग्वेज सीख रहे होते हैं तो उसके अंदर जो मदर टंग है वो अ सॉर्ट ऑफ हेल्प का रोल प्ले करती है, एक इनडायरेक्ट हेल्प का सोर्स होती है वो। मोर ओवर ये जो मेथड होता है ना, इस मेथड के अंदर फर्स्ट लैंग्वेज जो है वो फोनेटिक्स के, ग्रामर के, वोकेबलरी के डिफरेंस को एक्सप्लेन करने के लिए यूज़ की जाती है। इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर जो टीचर है ना सिर्फ वो मदर टंग यूज़ करता है, जबकि जो स्टूडेंट्स होते हैं वो इंग्लिश के अंदर ही प्रैक्टिस करते हैं। टीचर इसमें मदर टंग का यूज़ करके जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको उन्होंने मेन आइडिया कन्वे करना होता है। जब स्टूडेंट्स उन आइडिया को गेट कर लेते हैं, समझ जाते हैं, तो उसके बाद स्टूडेंट्स उनकी प्रैक्टिस इंग्लिश में ही कर रहे होते हैं। तो ये सब इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स थे बाइलिंगुअल मेथड के। तो I hope कि आपको जो बाइलिंगुअल मेथड है वो क्लियर हो चुका होगा। Thank you for watching this video. Video पसंद आए वीडियो को लाइक भी करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा, कमेंट में अपने ओपिनियन भी शेयर करिएगा। अगर आपको इस सब्जेक्ट्स के और भी लेक्चर्स चाहिए तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा ताकि मैं फिर इसके ऊपर फर्दर लेक्चर्स भी बनाऊँ। दुआ में खास याद रखिएगा। Stay tuned with us, take care.